नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त देशराज बिरथल और आज आपके लिए लेके आया हूं एक और नए प्लांट, फ्रूट प्लांट की जानकारी। उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसके अंदर हम आपको देंगे नया प्लांट है हमारा बेल, बेलगिरी बोलते हैं जिसे। और जो बेलगिरी के अंदर जनरली प्लांट होता है वो बड़े टाइप का होता है अगर हम देसी प्लांट लगाए तो, लेकिन ग्राफ्टिंग पौधा होता है वो फैलता है। और इसके जो वैरायटियाँ होती है वो लगभग जैसे कागची हो गई, कागची वैरायटी हो गई, समस्तीपुर सिलेक्शन हो गई, जो आपके पीछे है ना समस्तीपुर सिलेक्शन है, जो जिसका फ्रूट साइज़ लगभग तीन के जी तक आता है, फ्रूट साइज़ तीन के जी तक आएगा इसका। और एक होती है एन बी पाँच जिसका एक के जी तक आएगा, और एक होती है एन पी नाइन जिसका फ्रूट साइज़ दो के जी तक आएगा। और जो कागची होती है उसका फ्रूट साइज़ आठ सौ साठ ग्राम का फ्रूट मिलेगा आपको। और इसके अंदर हो गई, ये तो हो गई वैरायटियों के बाद। दूसरी बात होती है इसके अंदर दो टाइप से पौधे लगाए जाते हैं। पहला तो होता है बीजू पौधा। बीजू पौधा जो हमें फ्रूट देगा दस साल के बाद में, और जो ग्राफ्टिंग पौधा होता है वो हमें फरवरी मार्च में इसकी ज़मीन में सोइंग कर देनी चाहिए, जिसके बाद में वो पेंसिल आकार का हो जाएगा। बाद में पैच बेडिंग के द्वारा इसके अंदर कलम चढ़ाई जाएगी और कलम जो लगभग तीन चार से महीने, तीन से चार महीने में तैयार हो जाएगी। उसके बाद में हमें वो प्लांटेशन कर देना है। इसके प्लांटेशन करने के बाद में पाँच साल के बाद में इसके अंदर फ्रूट आना स्टार्ट हो जाता है। और एक पौधा कम से कम पाँच साल के बाद में तीस से चालीस फ्रूट देता है। वैरायटी के अनुसार वेट होगा, जैसे एक के जी की वैरायटी है तो एक के जी वेट होगा, अगर ये तीन के जी वाली है तो तीन के जी वेट होगा इसके अंदर। ये तो होगी फ्रूट के। और ये लगाना जहाँ पे सर्दी थोड़ी ही कम हो वहाँ पे ज़्यादा लगता है। जैसे हरियाणा में जो rajesthan के साइड का इलाका है या rajesthan में Punjab के साइड में, ये जो rajesthan के टच में है, यहाँ पे सबसे अच्छा सक्सेसफुल ये वैरायटी होती है। और इसके अंदर जो ये पौधा है ये हमारा लगभग चार चार साल का हो गया है। उसके अंदर हमने जो पैच बेडिंग थी वो नहीं की थी, इसके अंदर हमने छिलका बेड ग्राफ्टिंग की थी, जिसके अंदर इसके में तीन से चार साल के अंदर फ्रूट आने स्टार्ट हो गए। पैच बेडिंग के अंदर क्या होता है कि वो पाँच साल में लेता है, लेकिन उसका प्लांट थोड़ा बड़ा जाता है, तो हमने छोटे साइज़ रखने के लिए इसके अंदर पैच बेडिंग कर ली थी, ये छिलका बेड कर दी थी हमने। और बात हो गई इसके फ्रूट की लगाने की। और अब हम बात करते हैं इसमें जो मेनली हमें न्यूट्रिशन क्या देना है। न्यूट्रिशन इस पौधे के अंदर पचास से अस्सी किलो गोबर की खाद हमें डाल देनी चाहिए, हर साल पड़ेगी पचास से अस्सी किलो, क्यों इसका प्लांट साइज़ थोड़ा बड़ा होता है और फ्रूट, फ्रूट साइज़ भी थोड़ा बड़ा होता है। जैसे ये फ्रूट है लगभग पाँच सौ ग्राम का फ्रूट हो गए।
ये बनेगा लगभग दो से तीन के जी के बीच में फ्रूट बनेगा। और इसके अंदर जो मेन प्रॉब्लम आती है लीफ माइनर की आती है। लीफ माइनर के अंदर हमें क्या करना चाहिए, जो रेगोर होती है, डाइफो डाइफोमिनाइट होती है और जो मोनोक्रोटोफास होती है पाँच सौ एम एल पाँच सौ लीटर पानी के मिला के हमें पंद्रह दिन के अंदर इसके ऊपर छिड़काव कर देना जब फ्रूट आए तब। और फिर आती है इसमें मेन समस्या फल को फटने की, यहाँ से चीर लग जाएगी फल के अंदर। पर उसके लिए हमें ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट बोरेक्स का घोल 500 लीटर पानी में मिला के हमें इसके ऊपर स्प्रे कर दे स्प्रे कर देनी है। और फिर जो तीसरी प्रॉब्लम आती है इसके अंदर जो मेनली दिक्कत रहती है, जो पत्ता होता है इसके अंदर फंगस आ जाती है। इस फंगस के लिए हमें सीओसी का घोल, सीओसी कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का घोल 500 एम एल, पाँच सौ ग्राम पाँच सौ एम एल, पाँच सौ लीटर पानी में मिला के हमें इसके हर पंद्रह दिन के अंदर स्प्रे करनी पड़ेगी, तब इसकी फंगस कंट्रोल हो जाएगी। अगर ऑर्गेनिक मेथड में ले तो ऑर्गेनिक फंगिसाइड जो हमें फंगस आने से पहले ट्रीटमेंट करने पड़ेंगे, क्योंकि ऑर्गेनिक फंगिसाइड होते हैं ना, वो फंगस आने से पहले ही काम करेंगे, बाद में काम नहीं करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये तो इस पौधे की जानकारी पूरी। अगर आपको कोई भी प्लांट है लेना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपना नंबर कमेंट कर सकते हैं। कोई भी प्लांट की जानकारी लेनी हो तो हम आपके लिए तैयार हैं, आपको प्लांट प्लांट भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे आसपास के एरिया में तो।